नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। pension भोगियों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। बैंक खातों में तीन हजार रुपये, चार हजार रुपये और छः हजार रुपये सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं। नई लिस्ट भी जारी हो गई है। लिस्ट में किन लोगों का नाम शामिल है, किन लोगों का नाम शामिल नहीं है, किन लोगों को तीन हजार रुपये, चार हजार रुपये, छः हजार रुपये लाभार्थियों बैंक खाते में ट्रांसफ़र किए गए हैं, इसका हम आपको एक प्रूफ भी दिखाने वाले हैं। आप भी देखिएगा कि लिस्ट में आपका नाम शामिल है या फिर नहीं, कहीं आपका नाम लिस्ट में से हटा तो नहीं दिया गया है। यदि आप भी सरकार से दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था में से किसी भी एक pension का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आज की यह जानकारी आपके लिए ही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। स्टेप बाय स्टेप आपको जानकारी मिलने जा रही है। जैसे कि हमने अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया हुआ है, इसी प्रकार से आपको भी ओपन कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर सर्च का आइकन नज़र आपको आ रहा होगा। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको लिख लेना है pension. हम यहाँ पर लिख लेते हैं pension, pension और यूपी। आप जिस राज्य के हैं आप उसका नाम लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए लिखा गया है यूपी pension स्कीम। हम यहाँ पर सबसे पहले इस पर क्लिक कर लेते हैं। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया, हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो चुका है। यहाँ पर लिखा हुआ है एकीकृत सामाजिक pension पोर्टल। अब यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर जब आपको ये इस प्रकार से देखने मिलेगा, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की यहाँ पर आप फोटो ये देख रहे होंगे। और यहाँ पर नीचे आ, उसी साइड में ही आपको यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की फ़ोटो आप देख रहे हैं। यहाँ पर योगी आदित्यनाथ जी की फ़ोटो है। नीचे लिए चलते हैं। देखिए उत्तर प्रदेश का जो ये pension पोर्टल है, इस पर आपको वृद्धावस्था pension और जो तलाकशुदा महिला है या विधवा महिला है, यहाँ पर निराश्रित महिलाओं को शामिल किया गया है जिनकी pension बनी गई है। अब यहाँ पर देखिए एक दिव्यांग pension है, एक कुष्ठ अवस्था pension है। तो यहाँ पर उन दोनों को इस pension में यहाँ पर शामिल किया गया है। यहाँ से आप क्लिक करके डिटेल जान सकते हैं। आप जिस भी pension का लाभ ले रहे हैं, दिव्यांग, विधवा, वृद्ध अवस्था, कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा में से आपको उस पर क्लिक करना है। यदि आ, कोई तलाकशुदा महिला है या विधवा महिला है तो उनको यहाँ पर क्लिक करना है। और यदि कोई दिव्यांग या कुष्ठ रोग से पीड़ित व्यक्ति अपनी pension की जानना चाहता है डिटेल, तो यहाँ पर क्लिक करके जान सकता है। और यदि कोई वृद्धावस्था pension धारक है तो उनको यहाँ पर क्लिक करना होगा। अब जिस पर भी आप pension का लाभ ले रहे हैं आपको उस पर क्लिक करना है। हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर योजना के विषय पर लिखा हुआ है। अब हमने इस पर क्लिक किया तो हमारे सामने इस प्रकार से अगला पेज भी ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं निराश्रित महिला pension. अब यहाँ पर योजना के विषय पर है, आवेदन का प्रारूप है, ऑनलाइन आवेदन करें। यदि कोई नए व्यक्ति हैं ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यदि कोई पुराने pension धारक है, pension राशि बैंक खाते में नहीं पहुँच रही है तो यहाँ पर क्लिक करके आप अपना ऑनलाइन आवेदन फॉर्म चेक कर सकते हैं क्या गलती यहाँ पर हो रही है, और यहाँ से आप पात्रता जान सकते हैं। अब नीचे लिए चलते हैं। अब यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है पेंशनर सूची। अब यहाँ पर देखिए ये लिखा हुआ है वर्ष 2023-24, इस पहले वाले पर ही आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक होने के बाद देखिए यहाँ पर आपको पहला क्वार्टर, दूसरा, तीसरा और चौथा वर्ष 2023 के अंतर्गत अभी तक लाभार्थियों को पहले क्वार्टर की और दूसरे क्वार्टर की pension दे दी गई है। पहले क्वार्टर की है अप्रैल, मई और जून महीने की, और दूसरे क्वार्टर की है जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने की। बहुत से ऐसे pension धारक हैं जिनकी छः महीने की pension राशि रुक रही है और कुछ ऐसे pension धारक हैं जिनकी तीन महीने की रुक रही है, क्योंकि किसी न किसी प्रकार की उनके आवेदन फॉर्म में गलतियां हो रही है। इन गलतियों की वजह से ही लाखों ऐसे pension धारक हैं जिनका नाम लिस्ट में शामिल नहीं है। अब यहाँ पर पहले क्वार्टर में लिस्ट में नाम उन्हीं का ही देखने को मिलेगा जिनकी pension अप्रैल, मई, जून की बैंक खाते में पहुंच गई है। अब यहाँ पर देखिए दूसरे क्वार्टर में आपको चेक करना है। सबसे पहले आप पहले क्वार्टर में देखिएगा, यदि आपका नाम लिस्ट में शामिल है तो आपको अप्रैल, मई, जून की यानी कि अप्रैल, मई, जून की pension मिल गई होगी। लेकिन दूसरे क्वार्टर की मिली है या फिर नहीं, कैसे चेक किया जाता है वह भी आपको बताया जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आपको लिख रहा होगा, लिखा मिल रहा होगा जनपद। यहाँ पर आपको जनपद लिखा मिल रहा होगा, जनपद यानी कि जिले। अब उत्तर प्रदेश में कुल पिछहत्तर जनपद है। अब पिछहत्तर में से जो भी आपका जनपद होगा, जिला होगा, उसका आपको चुनाव करना है। हम यहाँ पर किसी एक पर क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे हमने किसी एक पर क्लिक किया तो यहाँ पर देखिए प्रोसेस चल रही है। अब जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होती है तो हमारे सामने देखिए अगला पेज ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए जितने ग्रामीण क्षेत्र के अधीन आने वाले दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था या कुष्ठ अवस्था pension धारक है, उन सभी को अपना विकास खंड का चुनाव करना होगा। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर विकास खंड लिखा हुआ है। अब यहाँ से आपको अपना विकास खंड का चुनाव करना होगा। अब यदि कोई pension धारक शहर का रहने वाला है तो यहाँ से उनको अपना नगर निकाय का चुनाव करना होगा यहाँ पर क्लिक करके।
इतना आपको समझ आ चुका है। अब यहाँ पर देखिए हम किसी एक विकास खंड का यहाँ पर चुनाव कर लेते हैं। अब जैसे हमने क्लिक किया, चुनाव हमने किया है तो प्रोसेस देखिए चल रही है। अब जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है, हमारे सामने इस प्रकार से अगला पेज ओपन हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर बताया गया है कि आप अपने अब ग्राम पंचायत का चुनाव कीजिए। यहाँ पर देखिए ग्राम पंचायत लिखा हुआ है। अब यहाँ से क्लिक करके आपको अपने ग्राम पंचायत का चुनाव यहाँ से करना होगा। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक करके ग्राम पंचायत का भी चुनाव कर लेते हैं। क्लिक हमने किया, अब हमारे सामने देखिए अगला पेज ओपन होने जा रहा है। जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है तो हमारे सामने अगला पेज भी ओपन हो जाएगा। यहाँ पर बहुत लाखों pension धारक लिस्ट में अपना नाम देखते रहते हैं, तो ये वेबसाइट थोड़ा आपको बिजी मिलेगी, तो लेकिन प्रोसेस चलती रहती है। यहाँ पर देखिए थोड़ा आपको वेट कर लेना, यदि आपके सामने अगला पेज नहीं हो रहा है ओपन, हमारे सामने ओपन हो चुका है। देखिए अब यदि आप अपने पहले क्वार्टर की यानी कि अप्रैल मई जून की pension राशि देखना चाहते हैं तो आपको देखिए यहाँ पर क्लिक करना होगा। कैसे, मान लीजिए ये आपके गांव का नाम है। अब यहाँ पर कुल pension है पहले क्वार्टर में छत्तीस, तो यहाँ पर आपको पहले क्वार्टर की pension देख लेनी है। अब यदि आप दूसरे क्वार्टर की देखना चाहते हैं, दूसरे क्वार्टर यानी कि जुलाई अगस्त सितंबर महीने की, तो यहाँ पर आपको क्लिक करके देखना होगा। यहाँ पर ये आपके गांव में जितने भी pensioners हैं यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। देखिए जैसे हमने आपको कहा था कि बहुत से ऐसे pension धारक हैं जिनका लिस्ट में नाम शामिल नहीं था। अब देखिए इस गांव में पहले जो पहले pension राशि दी गई थी वह छत्तीस थी, अब यहाँ पर बढ़ चुके हैं इकतालीस हो गई है। यानी कि यहाँ पर जो गलती हो रही थी लाभार्थियों ने वह अपनी गलती सुधारवा ली है और यहाँ पर जो नए pension धारक है उनको भी यहाँ पर जोड़ दिया गया है। तो इसी प्रकार से आपको देख लेना है। अब यहाँ पर देखिए हम आपको क्वार्टर टू की दिखाने वाले हैं। अब सीधा हम इस पर यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक हमने किया और क्लिक होने के बाद देखिए प्रोसेस चल रही है और हमारे सामने अगला पेज भी ओपन हो चुका है। अब यहाँ से हम इसको स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। अब देखिए जैसे हम यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करेंगे, स्क्रॉल डाउन होने के बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको देखना है क्रम संख्या। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन संख्या है, ये आपकी pension की है। यदि आपके याद नहीं है तो आपको किसी कॉपी में नोट डाउन कर लेना है, लिख लेना है। बहुत ही महत्वपूर्ण संख्या है। यदि आप अपनी आवेदन फॉर्म देखना चाहते हैं ऑनलाइन तो इस रजिस्ट्रेशन संख्या के बिना आप नहीं देख पाएंगे क्या गलती हो रही है क्या नहीं गलतियाँ हो रही है, तो इससे ही आप चेक कर पाएंगे। तो इसलिए आपको लिख लेना है। अब यहाँ पर pension धारक का नाम देखने को मिलेगा, उनके पिता या पति का, महिला है या पुरुष है, आयु यानी कि उम्र कितनी है, आप जनरल ओबीसी माइनॉरिटी किस कैटेगरी में आते हैं, वर्ग में आते हैं, यहाँ पर आपको लिखा मिल जाएगा।
जो आपने मोबाइल नंबर दिया होगा लास्ट डिजिट देखने को मिलेगी, pension धारक का एड्रेस। अब धनराशि देखिए तीन तीन हज़ार रुपये लाभार्थियों को दी गई हैं। किस बैंक में आपका बैंक खाता है, अकाउंट नंबर और ट्रांजैक्शन स्थिति देखिए पेमेंट रिलीज कर दी गई है। यानी जो हम आपको दिखा रहे हैं यह है जुलाई अगस्त सितंबर महीने की है। लाखों अभी भी ऐसे pension धारक रह रहे हैं जिनके बैंक खाते में जुलाई अगस्त सितंबर महीने की तीन तीन हज़ार रुपये pension राशि नहीं पहुंच पाई है। तो यहाँ पर देख लेना है कि क्या गलती हो रही है। आप हमारी पिछली वीडियो भी जाकर देख सकते हैं कि आप कैसे अपनी गलतियां ठीक करा सकते हैं जिसकी pension पिछले तीन महीने की, छः महीने की या सात महीने की रुकी हुई है। उसमें तरीका बताया गया है कि कैसे ठीक करा सकते हैं, किन दस्तावेज की आपको आवश्यकता होगी और कहां पर आपको जाना होगा। यदि हम इसी वीडियो में बताएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो इसलिए यहाँ पर आप ध्यान से समझिएगा। अब देखिए, जैसे हमने आपको बताया रजिस्ट्रेशन संख्या, मोबाइल नंबर और यानी कि pension धारक का नाम, पिताजी का नाम। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, मान लीजिए ये आपका नाम है, ये आपके पिताजी का, एग्जाम्पल के तौर पर हम आपको समझा रहे हैं। यहाँ पर उसके बाद देखिए आप किस कैटेगरी में आते हैं, उम्र कितनी है, आपका एड्रेस और आपका बैंक खाता, इनसे ये मालूम हो जाएगा कि ये आपका ही नाम है। इससे आप अपना पता कर सकते हैं। अब देखिए लिस्ट में से इस प्रकार से आपको अपना नाम देख लेना है, क्योंकि बहुत से ऐसे धारक pension धारक हैं जिनका नाम लिस्ट में शामिल ही नहीं है। तो सबसे पहले आपको लिस्ट में अपना नाम देखना है। जिनका नाम लिस्ट में है उनके बैंक खाते में ही जुलाई अगस्त सितंबर महीने की pension राशि को ट्रांसफ़र कर दिया गया है, ठीक है ना, ये आपको देख लेना है। अब हम आपको दिखाते हैं कि तीन हज़ार रुपये और चार हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये सीधे लाभार्थियों बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं। इसका हम आपको प्रूफ भी दिखाने वाले हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपको देखना है तीन तीन हज़ार रुपये आपको लिखा मिल रहा है, नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं, तीन तीन हज़ार रुपये हैं। अब यहाँ पर आप देखिए लिखा हुआ है चार हज़ार रुपये किन लाभार्थियों को मिले हैं, यहाँ से आप अपनी पूरी डिटेल देख सकते हैं। चार हज़ार रुपये इनको मिल चुके हैं। अब नीचे लिए चलते हैं, नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर छः हज़ार रुपये भी लिखे हुए हैं। छः हज़ार रुपये उन लाभार्थियों दिए गए हैं जिसकी छः महीने की pension राशि रुक रही है। कहने का तात्पर्य है कि सरकार रुकी हुई pension राशि भी लाभार्थियों के बैंक खाते में एक साथ ट्रांसफर कर रही है, लाभार्थियों बैंक खाते में हस्तांतरित किए जा रहे हैं। नीचे चलिएगा, नीचे आने के बाद फिर से देखिए चार हज़ार रुपये आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। फिर से नीचे चल लिए चलते हैं और देखिए तीन तीन हज़ार रुपये तो लाभार्थियों को दिए ही जा रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन हज़ार रुपये, चार हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये। इसका हम आपको, हमने आपको प्रूफ भी दिखा दिया है कि सरकार लाभार्थियों बैंक खाते में रुकी pension राशि भी ट्रांसफ़र कर रही है, जिसमें छः हज़ार रुपये शामिल किए गए हैं, चार हज़ार रुपये भी शामिल किए गए हैं और तीन हज़ार रुपये सरकार तीन महीने के अंतराल पर लाभार्थी बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर रही है। यदि आपकी भी pension रुक रही है तो सबसे पहले आप अपनी गलतियों को ठीक कराइए और आपके बैंक खाते में भी रुकी pension सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दी जाएगी।
आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें, ताकि जो अन्य pension धारक है, किसी की pension रुक रही है, किसी का नाम लिस्ट में शामिल नहीं है, तो वह भी जानकारी प्राप्त कर सके और अपनी pension आसानी से अपने बैंक खाते में ले सके। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन नहीं करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।